Hello everyone, so welcome back to another video. तो जैसे कि आप सबको पता है कि कल रात से एक सर्कुलर हमारा सर्कुलेट हो रहा है जिसमें साफ तौर पे लिखा गया है कि आपकी जितनी भी चार एजेंसीज जिन्होंने अप्लाई किया था JKSSB में, उन चारों की एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया गया है। उसके ऊपर मैं आपके साथ इधर बात करने वाला हूँ। अब आप सबके मन में एक ही क्वेश्चन आ रहा है, क्या सर अब एग्जाम होगा नवंबर में कि नहीं, आगे जाएगा, क्या होगा, उसके ऊपर हम इसमें थोड़ा सा डिटेल बात कर लेते हैं। देखो सबसे पहले ना हम पहले वो देख लेते हैं जो आपका इधर सर्कुलेट हो रहा है, जिन्होंने नहीं देखा आपको मैं दिखा देता हूँ एक। तो देख सकते हो ये आपका सर्कुलेट है जिसमें चार एजेंसी थी, उन चारों को इन्होंने रिजेक्ट कर दिया ड्यू टू टेक्निकल रीजन। ठीक है, मे बी उनमें कुछ टेक्निकल इनकम्पिटेंस पाई गई होगी। तो मैं कहूँगा कि एक आप अपने एंड से प्लस पॉइंट भी समझ सकते हो कि जी सर जो JKSSB है उन्होंने कुछ जल्दबाजी में कोई डिसीजन नहीं लिया। देखो जल्दबाजी में जब भी कोई डिसीजन लिया जाता है वो गलत ही हो जाता है। बाय चांस अगर JKSSB के ऊपर आप सबको पता है कि प्रेशर है कि हाँ एग्जाम अब उन्होंने कंडक्ट कराना है, जैसे मनोज सिन्हा जी ने बोला कि अक्टूबर नवंबर में कराने की सोच रहे हैं, अगर वो जल्दबाजी में इनको हायर कर लेते बाद में कोई प्रॉब्लम खड़ी होती, फिर से वही प्रॉब्लम आपकी क्रिएट हो जाने की री एग्जाम का। तो यही चीज़ है कि इधर चारों के चारों मुझे जो एक अच्छी चीज़ लगी कि हाँ इन्होंने अगर इनकम्पिटेंट पाया है तो चारों एजेंसीज को उन्होंने एक तरह से रिजेक्ट भी किया है। तो ये आप एक तरह से प्लस पॉइंट ले सकते हो। अब बात आती है कि सर एग्जाम का क्या होगा। एग्जाम अब जैसे अक्टूबर महीना कल से स्टार्ट हो रहा है सर, फिर एग्जाम होगा कि नहीं नवंबर में हो, कि नहीं होगा। देखो आप सब ये चीज़ जो सोच रहे हो कि हाँ सर अक्टूबर में तो बोला था, मैंने आपको पहले क्या बोला कि नवंबर में जाएगा एग्जाम, अक्टूबर में थोड़ा पॉसिबिलिटी नहीं है, वो जल्दबाजी में इतनी जल्दी नहीं लिया कराया जा सकता एग्जाम। अब मेन चीज़ क्या है कि इधर क्या होगा, बड़े से स्टूडेंट्स अपनी प्रिपरेशन छोड़ देंगे और वो अपने ट्रैक से भटक जाएंगे। जो जहां पे थे ना पहले, अब फिर से वो वापस अपनी बैक पोजीशन मतलब उनकी जीरो लेवल पे पहुंच जाएंगे। तो मैं आप सबको यही चीज सजेस्ट करूंगा गाइस, अपनी प्रिपरेशन को बीच में नहीं रोकना। एग्जाम आपका बहुत जल्द हो जाएगा, आपको बहुत जल्द एग्जाम कैलेंडर मिल जाएगा, अपनी प्रिपरेशन आप जारी रखो, क्योंकि देखो आप सबको पता है कि सिलेबस कोई कम नहीं है, सिलेबस अपने में बहुत बड़ा है। तो अगर आप एग्जाम की प्रिपरेशन बीच में रोक दोगे तो आपको फिर से एक तरह से प्रिपेयर करना पड़ेगा आगे जब भी एग्जाम डेट्स आती हैं। तो उस चीज़ को एक तरह से ध्यान में रखो। आप सबको पता है कि जैसे हम शाम को एक लाइव सेशन आपके लिए लेते हैं, एक प्रॉपर इंटरेक्शन होती है। मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा कि हाँ आप ज़्यादा इतना इतने घंटे पढ़े, आठ आठ घंटे पढ़िए, दस दस घंटे पढ़िए, नो डाउट आप थोड़ा सा टाइम रिड्यूस कर सकते हो अगर आपकी मैक्सिमम प्रिपेयर हो चुका हुआ है, उन्हीं के लिए मैं सजेस्ट कर रहा हूँ। क्योंकि जब एग्जाम कैलेंडर आएगा ऑब्वियसली बात है आपको महीना पहले इंटीमेट कर दिया जाएगा, महीना पहले आपको बता दिया जाएगा कि आपका इस दिन एग्जाम है। तो यही चीज़ है कि आप देख सकते हो कि आपका ये जो एग्जाम जो एजेंसीज उन्हें कट किया गया, उन्हें रिजेक्ट किया गया। मेन चीज़ ये है कि JKSSB आप अपना काम कर रही है, अब आप अपना काम कीजिए। आपका काम यही है कि आप प्रिपरेशन कीजिए, प्रिपरेशन को बीच में नहीं रोकिए क्योंकि आपको फिर से रीस्टार्ट करना पड़ेगा। ये जो आपको बहुत जल्द मिल जाएगी कि हाँ एजेंसीज को जो हायर किया गया है। देखो नवंबर में भी अगर हम बात करें, अगर मैं अपनी राय दूँ तो नवंबर में भी आपको एग्जाम थोड़ा सा डिले होता हुआ दिख रहा है। तो नवंबर में भी मे बी नहीं हो, क्या था दिसंबर फिफ्टीन से पहले पहले एग्जाम ले लिया जाए, लिया भी जा सकता है अगर लेना हो, फिर ओएमआर के ऊपर रहता है। देखो मेन चीज़ क्या आप सब एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सर एग्जाम कैलेंडर कब आएगा, एग्जाम कैलेंडर कब आएगा। मेन चीज़ क्या, पहले एजेंसी हायर होगी। आप सबको पता है पहले क्या होगी सर, एजेंसी हायर होगी।
जब एजेंसी हायर होगी उनके साथ प्रॉपर डिस्कशन करने के बाद ही एक तरह से एग्जाम कैलेंडर वो आउट कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने एजेंसी से भी तो पूछना है कि आप कितनी देर में अपना एक तरह से एग्जाम कंडक्ट करा सकते हो। तो यही चीज़ है, आप अपने पे विश्वास रखिए, भगवान पे विश्वास रखिए, आपका बहुत जल्द एग्जाम हो जाएगा। प्रिपरेशन को मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, प्लीज़ गाइस बीच में नहीं रोकना, क्योंकि रीस्टार्ट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। बड़े से स्टूडेंट्स को रीस्टार्ट करने में आप खुद देख सकते हो, जो जिन्होंने पहले जो हमारा मार्च में एग्जाम दिया था, अब फिर से प्रिपेयर कर रहे थे, तो उनको कितनी दिक्कत हुई होगी। अब फिर से अगर आप बीच में रोक दोगे, पंद्रह बीस दिन का गैप दे दोगे, आपको फिर से आगे पंद्रह दिन बाद दिक्कत पैदा होने वाली है। तो गाइज यही थी एक सजेशन कि अपनी एग्जाम को मत रोकना। ये आपको इंपॉर्टेंट नोटिस मैंने देना था जो सर्कुलेट हो रहा था, जिन तक जिनके पास इन्फॉर्मेशन नहीं थी, तो ये आपको बता दिया। तो देखो जिस तरह से हमारी लाइव सेशन चल रहा है ना, वैसे ही चलेगा। मैं अपने एंड से नहीं रुक रहा तो आप क्यों रुकोगे? देखो मैं अपने एंड से अगर मैं चाहूँ तो मैं भी रोक सकता हूँ, मैं क्यों इतना टाइम वेस्ट करूँ, मुझे पता है रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, तो मुझे पता है कि हाँ बच्चे नहीं देखेंगे, लेकिन मैं अगर खुद इतने आपके लिए एफर्ट्स डाल रहा हूँ तो आपका भी फर्ज बनता है कि आप भी अपने एफर्ट्स डालो। थोड़ा सा जो सर ने टास्क दिया है, सुबह एक टॉपिक प्रिपेयर किया तो रात को आपका प्रॉपरली हो गया। इससे क्या होगा, जब एग्जाम आएगा ना, आप सबके एक कदम आगे होगे, जो बाकी सब होंगे ना, बाकी सबसे एक कदम आगे होगे, आप सबके से एक लीड होगी। तो वो लीड पाने के लिए आपको एग्जाम की प्रिपरेशन इधर नहीं रोकनी। तो गाइस यही आप सबको इन्फॉर्मेशन देनी थी। तो मिलेंगे कल अपने लाइव वीडियो में, तो आप सबके साथ उधर भी हम बातचीत करेंगे। तो आज के लिए इतना ही।